नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra दैनिक राशिफल। उससे पहले बात करते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 26 जून 2020 शुक्रवार का दिन है। आषाढ़ शुक्ल पक्ष की पंचमी और षष्ठी दोनों तिथि है। नक्षत्र है मघा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, अशुभ समय रहेगा शाम के छः बजकर छियालीस मिनट से लेकर सात बजकर तीन मिनट तक। इस अशुभ समय में किसी भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि आपके जीवन में लव लाइफ की अगर आज हम बात कर रहे हैं, चूँकि लव लाइफ में बहुत बड़ी समस्या हो, ये हो जाती है कि आप चाहते तो हैं विवाह करना, लेकिन पार्टनर के साथ आपका विवाह नहीं हो पाता। किसी न किसी वजह से आपका विवाह टूट जाता है, या घर वालों की वजह से, या कोई आर्थिक समस्या हो जाती है, या पैसों की वजह से। यानी कि आपके जीवन में लव लाइफ से अगर आप शादी करना चाहते हैं तो नहीं हो पाती है। बहुत सारी ऐसी समस्याएं आ जाती है कि आपका ये सपना पूरा नहीं होता। आप चाहते हैं कि आपके साथ लव लाइफ की शादी, यानी कि लव पार्टनर के साथ आपका शादी हो, विवाह, तो क्या करेंगे? आपको एकादशी के दिन भगवान श्री कृष्ण की और राधा से, यानी राधा कृष्ण की एक फ़ोटो लाना है। एकादशी ध्यान रखिएगा। और फिर उसमें एक पीतल की कटोरी लें और पीतल की कटोरी में आप थोड़ा सा हल्दी और गंगा जल डाल लें और बैठ जाएं स्वच्छ होकर, पवित्र होकर, और एक मोर का पंख और बांसुरी भी खरीद कर लाएं दोस्तों एकादशी के दिन, और बैठकर उसी कटोरी पे ये रख लें और वो माथे पर तिलक भगवान श्री कृष्ण के हल्दी का लगाएं, स्वयं लगाएं, गंगा जल का छिड़काव अपने ऊपर करें और उस फोटो पर करें। फिर भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी और वो मोर का पंख समर्पित कर दें और जय श्री कृष्ण इस मंत्र का डेली जाप करें 108 बार। यकीनन एकादशी के दिन तो आपको कम से कम ग्यारह बार जाप करना है जय श्री कृष्ण। यकीन मानिए जबरदस्त लाभ होगा जीवन में। जितने भी प्रेम संबंध वाले दर्शक हैं और लव लाइफ की बात अगर की जाए तो उसमें उनको सफलता जरूर मिलेगी। अब बात करते हैं दूसरे के, अगर मान लीजिए संतान संबंधी समस्या चली आ रही है तो भी आप श्री कृष्ण की पूजा आराधना करें, क्योंकि गोपाल सहस्त्र नाम का एक स्त्रोत आता है, वो भी आप अगर पाठ करें तो संतान संबंधी समस्याएं भी आपकी दूर हो जाएंगी। अब बात करते हैं दैनिक राशिफल की, तो ये प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। आज हम बात करेंगे मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज आपके लिए तीन बड़ी खुशखबरी है। पहले तो ये कि संतान संबंधी जो समस्याएं थी वो अब दूर नज़र आ रही है और आपको खुशखबरी मिल रही है। और दूसरी, यहाँ पर लेन देन में फंसा हुआ, रुका हुआ पैसा वापस मिलने के योग बन रहे हैं। ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। करियर की बात करें तो करियर में उतार चढ़ाव जरूर है, लेकिन आपको संयम से काम लेना है, यानी कि जितना धैर्य से काम लेंगे उतना आपके लिए अच्छा है। वैसे तो शत्रु विरोधी चाहकर आपका नुकसान करने की कोशिश करेंगे, लेकिन सफलता उनको नहीं मिलेगी। बात करें अगर हम आपके बिजनेसमैन की, तो देखिए व्यापार में उतार चढ़ाव थोड़ा सा भरा हो सकता है, थोड़ा सा किस्मत का यहाँ पर आपको साथ मिलेगा और धन के आगमन आपके नहीं रुकेंगे। यानी धन तो आएगा, आपको वो नहीं रुक सकते, क्योंकि आपने कई स्रोत भी बना रखे हैं धन के, तो कहीं ना कहीं से आपके पास धन जरूर आएगा।
यहाँ पर लेन देन के मामले में बचें, ज़्यादा किसी को उधार कर्जा देने से बचें। अगर कोई नाराज़ होता है तो नाराज़ होने दीजिए, आज के दिन बिल्कुल ना दें, नहीं तो मिलना आपके लिए मुश्किल पड़ जाएगा। बात करें अगर स्वास्थ्य की तो स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ जैसे चिंताएँ आपको मानसिक टेंशन थोड़ा सा परेशानी कर डाल सकती है या घर के किसी कार्य की वजह से चिड़चिड़ापन जैसी स्थिति हो सकती है। आपको इस समय योगाभ्यास ज़रूर करना चाहिए ताकि आपका मन स्वच्छ रहे, थोड़ा सा टहलें इधर उधर, सुबह आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करें अगर हम लव लाइफ की तो लव लाइफ भी खूबसूरत यानी बहुत अच्छा पल है। एक दूसरे को यहाँ पर समझने की कोशिश कर रहे हैं और जो तमाम जिम्मेदारियाँ हैं उससे भी आप निभा रहे हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा सा यहाँ पर मतभेद जो पहले था वो दूर होता चला जाएगा। अब आप एक दूसरे को ज़बरदस्त सपोर्ट कर रहे हैं, साथ दे रहे हैं, चूँकि संतान योग भी बन रहे हैं तो आपको इससे भी खुशियाँ भरी है आपके घर में। घर परिवार की करें तो काफ़ी दिनों के बाद काफ़ी यानी कि बड़ी खुशियाँ आई हैं आपके जीवन में, आपके घर में। यहाँ पर स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट वालों के लिए थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ेगा, सतर्क रहना पड़ेगा पढ़ाई के मामले में, क्योंकि थोड़ा मानसिक प्रेशर हो सकता है तो इधर उधर घूमने में ना लगाएँ, नहीं तो आपके हाथों से कोई ना कोई चीज़ निकल जाएगी। जैसे प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो जी तोड़ के मेहनत करिए, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। तो कुल मिला के बढ़िया है। धन के मामले में और ज़्यादा बात करें तो लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में जो लोग इन यानी कि पैसा लगाना चाहते हैं, सोच विचार कर लगाएँ, सही समय पे लगाया हुआ ही आपको सही सफलता ज़रूर दिलाएगा। तो कुल मिला के ठीक है, जो अच्छा नहीं उसे अपने पक्ष में करने के लिए अपनी बुद्धि के बल पर ज़रूर करिएगा। मिथुन राशि वालों, आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर सफ़ेद और आपका भाग्य साथ निभा रहा है सेवेंटी एट परसेंट। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।